हेलो एब्रिवन मैंने में सचिन पाल जैसे कि मैंने पहले भी बता था आप भी बता रहा हूं कि आज हम क्या करने वाले हैं अभी जो हाली में देखा होगा आपने रशिया और युक्रीन का विवाद तो वही कि क्या हुआ कैसे हुआ उसी के बारे में आज कुछ जानने वाले हैं कुछ बाते पता करने वाले हैं कि कैसे क्या हुआ था इससे पहले इसका बेक्ग्राउंड जाने वाले हैं चलो तो पहले आप आपको वर्ड मैप पे लिके जलते हैं यह देखो यह हमारा इंडिया है प्यारे से इंडिया हमारी है ठीक है पहले हम मैप को देख लेते हैं जहीं से उसके बात करते हैं कि क्या है इंडिया ऊपर यह हम अब जिसके बारे में बात करने वाले हैं और इधर यह अमेरीका ठीक है तो कहानी कुछ यह देखो शेर कर लिए अपने यहां से ब्हुम लोगा वर्ड एक में पूरा घुम मैं ठीक है चलो ठीक है स्टार्ट करते हैं जो कर आपर तो स्टोरी यहां से स्टार्ट होती है वर्ड वार सेकेंड से उसमें क्या था कि दो कंट्री अमेरिका इन दूसरा य यह यह पूरा यहां से लेगे हैं कि दिस वन दिस वन और ये एंदर में होता था कि दो गताए विश्व्म होता था उसका फुल फॉर्म है यूनियोन ऑफ सोजलिस्ट रेपबलिक तो यह उसका फॉल तो अब क्या करते हैं अब अपनी स्टोरी में स्टोरी पर आते हैं जैसे कि बता दिया कि USSR में यह सारी कंट्री वर्ड वॉर्ड से पहले आया करती थी यह बात थ्यान रखना यह अमेरिका अब क्या हुआ कि यह दोनों आपस में मित्रत है यूएससर और अमेरिका उनकी जब वर्ड वर्ड सेकेंड चल ला था तो यह आपस में एक थे और यह अपना एक छोट्टू सा जपान बैठा हुआ है यह और यहां यूरूपीन यूनियन की कुछ कंट्री थी जैसे जर्मनी हो गई ऐसे वह जैपान के साथ मिल के लड़ रही थी तो दो पार्टी बन गई एक अमेरिका यूएसेसर की एक जर्मनी सोरी जापान और जर्मनी की और भी कंट्री इनके साथ थी अब क्या हुआ यह दोनों साथी में लड़ रहे थे जैसे आपको मालूम था कि अमेरिका ने जापान में हेरोश्यमा और नागिशाखी पर बॉम्ब फोड़ दिया अब रशिया को लगा यार यह तो मेरा दोस्त था इसने बिना मुझसे बताए और इतना बड़ा कांट कर दिया तब क्या था कि कोई भी कंट्री यह दिख रही है ना सारी इसमें से कोई भी कंट्री ऐसी नहीं थी जिसके पास न्यूकलर वेपन हो इसने चुपके से बनाया अमेरिका ने चुपके से बनाया और उठाके लिजा के फोड़ दिया यहां पर अब क्या हुआ उससे जो रशिया था मलब यूएस से सार था वो नाराज हो गया वो किने लगा भाई यार यह कैसा होता ऐसा तो मैंने खेलूंगा इसमें आपने जब बम फोड़ा था उससे बता देते भाई मैंने नुक्लियर बॉम बना लिया है अब मुझे बता देते कि मैं फोड़ने जा रहा हूं तो मैं कुछ कह देता तो अब क्या हुआ जब यहां पर बम फूटा तो वाड़ वाड़ तो देरे-देरे सवाप्त हो गई पर इन दोनों के बीच में जगड़े वढ़ने लगे अब क्या हुआ जब यह दोनों जगड़े के बाद दोनों हो गए अलग अब वो अमेरिका क्या सोच रहा है कि भाई यार यह तो बनेगा नहीं आप तो मेरी पावर कम पड़ गई है अगर बाइचांस कोई कुछ होता है आगे तो मेरे साथ तो कोई है नहीं पास को हम्ला करता है तो तूम्हें बचाले अगर आख को हमला करता है तो मैं तुम्हें बचा लूँगा चाने कई कंट्री को सामिल कर लिया उसमें से उसमेंसे ये अमेरिका था एकनेडा था मैक्सिको था इक की मैं आम अपको नाम अर्मेनिया एजरबयजन वेरारूज इस्टोनिय जॉर्जिया कि लिय्रय इस तान लात्विया रॉषिया तज्यकिस्तान अभी लास्ट में मताई तो पहले जो यूजर हैयन इसको भी अपना नाटो मेंबर बना लिते हैं जिससे रहेगा कि हमारी कंट्री बढ़ जाएंगी और इसको जो नाटो मेंबर बना लेंगे ना तो इससे जो हमारी थोड़ा ठनी है यह बात बढ़ जाएगी ऐसा कुछ उसने सोचा होगा अब क्या हुआ कि जब इसने कहा जैसे इसने कहा कि युक्रेयन को हमने हमने अपना नाटो मेंबर बना लेना बन जाएगा तो रहें इसने सुना रसिया ने कि यूक्रीन को यह अमेरीका ने लेना चाह रहा है तो फिसी तो यहां पर अपनी सेना त्यानात कर दी अभी हाली के तो यहां पर बिंजिंग चल ले थे तो रशिया और चाइना और रशिया की इनकी बहुत अच्छी बनती है तो रशिया ने का होगा कि रशिया जब तक यह चल ले तब तक रूजा उसके बाद जो कुछ करना है तो कर ले ना तो ठीक है जैसे इधर ओलंपिक समाप्त हुए वैसे ही चैना ने रशिया ने यहां पर दावा बोल दिया अब क्या हुआ उससे पहले धावा बोलने से पहले अमेरिका इनको योगरें को समझाता रहा है कि भाई ऐसा है कि तू टेंशन मत लिए तेरा भाई है ना यहां पर मैं सम्हालूंगा सब कु अधी उठाके यहां पर पटक दिया कि यहां पर लगा दी और रशिया को धंकी दे रहा है कि अगर कुछ किया ना तो सोच लिए मुझसे बुरा कोई नहीं होगा दीसरी वर्डवार हो जाएगी अगर तुमने कुछ किया कि इतना उसको सपोर्ट करता रहा अब यूग्रों यूट्रेंड वाले की प्रशिडेंट भी अप्रशिया कि अमेरीका साथ है अमेरीका हमारे साथ है इसका मलब नाटो की जितने 30 मिंबर वह हमारे साथ है जब तीस कंट्री हमारे साथ है तो अखिला ये क्या कर लेगा हम तब भाई इसने आपनी फोर्स बढ़ानी स्टार्ट कर दी तो कफी इसने अपने अमेरिका ने अपने त्रूप्स यहां पे भेज दिये और कुछ हतियार भी अब रश्या तो बड़ा हई है जैसे इसने रश्या ने यहां पे बिंजडिंग खत्म हुए उसके बाद रशिया ने यहां पे चढ़ाई कर दी अब यह भाई साब क्या बोलना है जैसे चढ़ाई क कर दी तो भाई साब बोले हैं कि we are not going to defend Ukraine we are not going to fight with Russia है अब यह भाई क्या होता है अभी तो तुम कह रहे थे कि भाई तू चाहे कुछ भी कर मैं तेरे को बचा के रहूंगा अब क्या हो रहा है कि अब वतार है कि नहीं अब हम यह नहीं कर पाएंगे हम भी सब्सक्राइब कर सकते हैं हम सारा ट्रेड उसका बंद कर सकते हैं अभी तक आप उसके साथ में थे तो आपको उसके बाद यह यहां से चले गए इन्हीं के बज़े से तालिबानियों का समझलो बाहर निकल के आए थे चलो यह तो दूसरा टॉपिक है दूसरा उस पर आते हैं जो अभी प्रजेंट टाइम में चलना है तो फिर यहां पर अपना हमला बोल दिया प्रजेंट टाइम में पीम साब यहीं पर गएं मंदा उन्होंने कहा है कि यूवरिन के अमबस्टर की सैद मुदी जी है जो हमें बचा सकते हैं तो अभी गये हैं देखो क्या होता है उसमें क्या नहीं होता है तो इससे हमें chapter सीखने को मिलता है कि अगर कोई भी हमें कुछ कहता है तो अपनी capability के ह चड़ जाओ और फिर क्या होना क्या नहीं होना है तुम्हीं जानों उससे पहले आपको सोच लेना चाहिए कि इसका परड़ाम क्या निकलने वाला है अब भाई साब जो भी करना है सोच समझ की करना लाइफ में यह मुझे चैप्टर सिखा रहा है सो इतना ही कत्तक के लिए जैहंद और हाँ अभी सुनने को मिला है कि यूरप में ओमिक्रोन का दूसरा वेरेंट आ रहा है उसका नाम साथ बीए 112 वैसे कुछ है सो सेफ रहें अपने फैमिली को स प्रोटेक्ट रखें और तब तक के लिए जैहंद